नेक्स्ट पर्सन किनका रह गया, किससे क्वेश्चन रह गया, किनका है?
हाँ सर।
तो
लास्ट वाला क्वेश्चन।
हम्म, हम्म, अ, लास्ट कौन सा, ये पढ़ो क्वेश्चन कौन सा वाला है।
जो सब सफिशिएंसी का।
अच्छा,
Let x1 x2 dot dot xn be a random sample.
तो 1 2 3 पे दे रखा है और टी आई जो है 1 है अगर, तो टी वन एक्स क्या है, 1 है अगर एक्स की वैल्यू 1 है तो। टी टू एक्स 1 है अगर एक्स की वैल्यू 2 है। टी थ्री एक्स कितना है, 1, तो
T three x one अगर वन टू एंड थ्री होगा।
हम्म
X equals to one two three, मतलब जो डिफाइन है ना I equals to T I बोला है ना, तो आई का रेंज उस तरह से होगा।
नहीं नहीं, टी आई एक्स 1 है जब एक्स आई है, तो टी थ्री एक्स 1 कब होगा,
जब x equals to three।
हम्म ठीक है, तो ये है जीरो अदरवाइज। सो जब एक्स को 3 रखोगे तो 1, बाकी 0 आएगा। तो बाकी केस में जैसे ये 0 है जब एक्स की वैल्यू, यहाँ स्मॉल एक्स ही कर लो, जब एक्स की वैल्यू 1 2 3 है, ये 0 है जब एक्स की वैल्यू 1 3 है, ये 0 है जब एक्स की वैल्यू 1 2 है। ये अब तुम्हें एक्स का डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो find the sufficient statistics for theta, किसके टर्म में, टी के टर्म में। तो
लाइक्लीहुड लिखा फर्स्ट,
हाँ, तो लाइक्लीहुड, अ, क्या लिखोगे, 0 पे,
एक के पावर एन वन और एक के पावर एन टू और एक के power n three such that n one plus n two plus n three equals to n.
Hmm, then सॉल्व करो इसको।
Then मतलब हाँ मतलब म- उसके बाद मैं बोल रहा हूँ सर कि एक तो हमें थीटा उसके उम, साथ इन्वॉल्व होना चाहिए अ, मतलब एक्स एक्साइज की फंक्शन मतलब जो एस्टिमेटर है पर वहाँ पर तो हम उसे अलग ही कर दे रहे हैं।
हम्म उससे मत करो ना, मैं ऐसे ही कर देता हूँ। चलो टी नॉट का चेक करते हैं। तो टी नॉट सफिशिएंट कब होगा? जब X one is equal to X one, X two is equal to X three, X three is equal X three, given T naught is some T naught, some T मान लो अभी के लिए, ठीक।
हाँ that should be free from theta.
हाँ तो इससे करके देखता, अगर मुझे डिस्कार्ड करना है तो कोई पर्टिकुलर वैल्यू ले लेते हैं अभी के लिए। तुम अगर तीन ऑप्शन को हम डिस्कार्ड करवा दे तो काम हो सकता है। और देखो जैसे यहाँ पे अभी टी नॉट को मैं जीरो ले लेता हूँ, चलो सो टी जीरो या वन ले लिया, अभी टी नॉट को मैंने वन ले लिया, ठीक है। टी नॉट क्या था? टी नॉट कुछ था? ओ टी वाज जीरो वन टू, क्या कर रहा हूँ, I was zero one two, I की वैल्यू सही लिखा तुमने?
हाँ।
ओके, क्योंकि एक्स जीरो वन टू है, मैंने एक्स को वन टू थ्री लिया है। अच्छा अच्छा, वो मैंने वन टू थ्री ले लिया ना, हम्म कोई बात नहीं, जीरो वन टू ना, हम्म कोई बात नहीं। जैसे टी वन तो यहाँ टी जीरो, तो लास्ट वाले को जीरो कर देता हूँ, जीरो, सो वन होगा जब एक्स जीरो, यहाँ वन टू, जहाँ जहाँ थ्री है वो जीरो कर दूंगा मैं, तो थ्री कर दिया मैंने,
इससे तो प्रॉब्लम नहीं होगा सर, आगे बताइए।
ठीक है यहाँ तक, हाँ वो तो कोई दिक्कत नहीं है। तो वही चीज़ है ना। अब बताओ टी नॉट वन कब है,
एक्स इक्वल्स टू जीरो.
तो यहाँ पे मैं X naught X one X two लिखना पड़ेगा ना। तो अभी के लिए एक पर्टिकुलर तुम केस फिक्स कर लो, जैसे टी नॉट जीरो है, राइट, तो यहाँ से जीरो। अच्छा ये बताओ क्या हम बोल सकते हैं वन वन, यहीं से तुम वन वन फंक्शन चेक कर सकते हो? So which one is the one one function of zero one two? See एक मिनट, यहाँ से zero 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 one है ना, सो यहाँ से क्या क्या आ जाएगा, zero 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 one और क्या आएगा, मतलब सारे पेयर लिख सकते हैं ना, कितने पेयर बनेंगे, आठ पेयर बनेंगे। तो इसके करस्पॉन्डिंग कोई है जो वन वन हो पाएगा? आई थिंक वन वन तो नहीं हो पाएगा, कोई रिपीट ही करेगा ना, तो वैसे तो वन वन नहीं हो पाएगा। कि जैसे तीनों जीरो कर दिया मैंने, तो तीनों जीरो कर दिया तो इसके करस्पॉन्डिंग टी नॉट की वैल्यू क्या है, टी वन की वैल्यू क्या है, टी टू की वैल्यू क्या है, ये देखना होगा।
हाँ।
मेरे पास कितने रैंडम सैंपल है? रैंडम सैंपल एक है, तीन है। रैंडम सैंपल तो एन है ना यहाँ पे तो।
N N
अच्छा, और एक्स की वैल्यू जीरो वन टू है, मतलब सपोर्ट जीरो वन टू है। एक्स आईज का सपोर्ट जीरो वन टू है, तीन ही वैल्यू हो सकती है। तो मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर मैं, हम्म, ठीक है चलो, जैसे अभी के लिए एन है ना, तो सबकी वैल्यू मैं अगर यहाँ पे ज़ीरो ले लूँ और टी नॉट को मान लो ज़ीरो ही ले लिया अभी, चलो छोड़ो यहाँ से, तो क्या मुझे मिलेगा? टी नॉट ज़ीरो होने का क्या मतलब है?
T naught zero means x equals to zero, all x equals to zero, मतलब श्योर इवेंट होगा।
हम्म, नहीं, टी नॉट ज़ीरो किया मैंने, टी नॉट वन करेंगे तो एक्स ज़ीरो होगा, है ना। सो टी एक्स एक्स का फंक्शन है, एक्स जीरो वन टू हो सकता है।
सर फैक्टराइजेशन से नहीं कर सकते?
फैक्टराइजेशन से करने के लिए लाइकलीहुड फंक्शन किसके टर्म में लिखना चाहोगे? एक्साइज के टर्म में, ठीक है, देखो ट्राई करता हूँ।
लाइकलीहुड फंक्शन।
तो यहाँ से लाइकलीहुड फंक्शन जब तुम लिखोगे तो क्या बनेगा? तुम ये कहना चाह रहे हो कि कुछ वैल्यूज ज़ीरो होंगी, यही ना?
हम्म
तो इसकी पावर एन वन, कुछ वन होंगी, इसकी पावर एन टू, कुछ टू होंगी, इसकी power n minus N one minus N two कर दो, यही।
हम्म।
सो कितना आएगा ये? ये है थीटा, इसकी power n one, two theta की power n two and one minus three theta इसकी power n minus N one minus N two है। अब यहां से कैसे निकाल पाओगे T one T two T three?
आप T one T two T three का मतलब वो तो इंडिकेटर फंक्शन है, उसको समहाउ मुझे थीटा के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा।
हाँ चलो, तो इंडिकेटर फंक्शन है टी वन वन है, टी टू वन है, टी थ्री वन है, टी जीरो वन है, टी नो टी नोट। ये एक्स का क्या रिलेशन, एक्स का कैसा रिलेशन होगा यहाँ पे?
जीरो।
T I for all I to zero. Sir उधर देखिए सर, मतलब जो बोला है ना, define T I equals to T I x equals to one जब x equals to I for all I equals to zero one and two.
मतलब ऐसा बोलना चाह रहा मैं सीधा सीधा लिख देता हूँ कि टी वन ज़ीरो, चलो मान लो अभी ये है, या T naught zero is one, T naught one is zero, T naught two is zero, यही लिखने की कोशिश कर रहा है। देखो एक बार ठीक से,
हाँ ठीक है।
ये मैच कर रहा है ना, जब एक्स और आई मैच कर रहा है तो वन है, बाकी जीरो है, यही कहना चाह रहा है। T one at zero is zero, T one at one is one and T one at two is zero, ये आ जाएगा।
जीरो,
फिर
अच्छा,
इसका मतलब है T two at zero is zero, T two at
T one,
one is zero, T two at two is one.
अच्छा T two,
ये फंक्शन है एक्चुअली हमारा।
हम्म
और जैसे ये बोलना चाह रहा है कि T one plus T two है ना, एक ऑप्शन ये भी है, T one plus T two at नहीं T naught plus T one, so T naught plus T one जो है, so T naught plus T one कितना हो जाएगा,
तो मतलब केस वाइज आएगा, मतलब T naught plus T two zero पर आएगा जीरो, वन पर वन, जीरो पर वन,
हम्म जैसे जीरो पे निकालेंगे तो अलग अलग हो जाएगा, T naught zero T one zero, तो ये वन आ जाएगा। T naught plus T one at one, तो ये भी वन आ जाएगा और
टू पर जीरो।
जीरो आ गया, तो ये वन वन जीरो हो गया।
अब इसको मतलब सर थीटा के साथ कनेक्ट कैसे कर, कर सकते हैं?
हम्म तो टी आई को सफिशिएंट बोलने के लिए मुझे वही मेनली तो वही दिखाना है ना, टी आई सफिशिएंट है अगर distribution of X I given T I. Hmm, N को अगर मैं वन फिक्स कर दूं अभी के लिए, मान लो मैं अगर ऐसा लिखूं x is equal to zero given T zero is equal to zero, तो ये कितना आ जाएगा अभी के लिए? जस्ट सैंपल साइज वन ले लिया मैंने अभी समझो, तो क्या आएगा ये?
अच्छा, probability x equals to 0 intersection t equals to 0 means
तो T T zero होने के लिए, हाँ ठीक है, x is equal to zero intersection T zero is zero upon probability T zero is zero, ठीक, ये कितना आएगा?
t zero t zero zero means x equals to I guess कत ছিল এটা?
हाँ टी जीरो जीरो होगा, ये है जब एक्स वन या टू होगा, ठीक, तो ये तो ज़ीरो आ गया क्योंकि यहाँ एक्स वन या टू होगा, यहाँ एक्स मैंने जीरो ले रखा है, ठीक।
हाँ
अच्छा वैसे ही दूसरा case, probability x is one given T naught is zero, तो यहाँ इंटरसेक्शन में एक्स बराबर वन रहेगा, ठीक,
हम्म, ठीक
और प्रोबेबिलिटी में टी नॉट बराबर जीरो रहेगा। टी नॉट जीरो का मतलब है यहाँ एक्स बराबर वन रहेगा, टी नॉट बराबर जीरो का मतलब है एक्स बराबर वन टू,
ठीक है।
तो कितना आएगा कट के, ये तो कैंसिल हो जाएगा क्योंकि थीटा के टर्म में सब है ना, दिक्कत ये है, है ना।
हाँ ठीक है, जॉइंट जॉइंट लिख लेंगे उसके बाद।
नहीं नहीं देखो ज्वाइंट नहीं लिखेंगे यहाँ पे, पता है ना, वो देखो जो पीएमएफ दे रखा है एक्स का, एक्स का पीएमएफ चेक करो। सो वन पे प्रोबेबिलिटी कितनी दे रखी है, टू थीटा, और वन टू पे ऐड करोगे कितनी आएगी,
सर इंटरसेक्शन हो रहा है तो अच्छा अच्छा सॉरी सॉरी, हाँ हाँ यूनियन, हाँ ठीक है ठीक है, ऐड होगा तो
अरे वन माइनस थीटा, सो इसका मतलब T naught can not be sufficient. लो ठीक है, इस तरीके से सारे हो जाएंगे।
अच्छा अच्छा हाँ समझ गए, नेक्स्ट प्रोसेस कर लो।
तो सेम सेम प्रोसेस सब में लगाओ, जो टी नॉट में लगाया ना, अगर मान लो ये भी फ्री हो जाता थीटा से बाय the way, तो मैं एक और प्रोसेस लगाता, क्या करता, x बराबर two given T naught is zero, मतलब तीनों पॉइंट पे जीरो वन टू, सपोर्ट में जो भी पॉइंट है हर पॉइंट पे, तो ये तो जीरो के लिए हुआ।
हाँ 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 पॉइंट के लिए हाँ मतलब मैं तो पूरे सैंपल के लिए भी चेक नहीं करना पड़ा, मतलब मैं तो पूरे सैंपल के लिए चेक करने चल गया था तो और भी कॉम्प्लिकेटेड आ गया।
हाँ हाँ कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इससे एक काउंटर एग्जांपल इनफ है फॉल्स कहने के लिए, ठीक है।
हाँ हाँ
तो इसने टी नॉट को बाहर कर दिया। ऐसे ही टी वन के लिए चेक कर लो, है ना, और एक पॉइंट पे भी डिपेंड करेगा तो वैसे हो जाएगा। वैसे ही टी टू के लिए कर लो, तो मुझे जहाँ तक लगता है T naught plus T one शायद वो कर देगा। आ, अगर मैं इसको चेक करता T naught plus T one को गिवन लिख देता तो क्या आएगा, इससे देखो, है ना, मे बी ये बन सकता है, मे बी क्या ऑप्शन आंसर है इसका,
आंसर तो बोला मुझे एक मतलब एक फ्रेंड ने दिया था उसने बोला आंसर टी थ्री है टी थ्री।
टी थ्री तो है ही नहीं, मतलब टी टू,
हाँ हाँ सॉरी मतलब ती- तीन नंबर ऑप्शन हाँ टी टू।
ठीक है। तो लगा के देखो, वही कह रहा हूँ, लगा के देखना पड़ेगा। चलो टी टू में चेक कर लेते हैं। तो x is zero given T two is zero, x is one given T two is zero, x is two given T two is zero, ठीक। फिर ऐसे ही हम सारे फाइंड करके देख लेंगे, और अगर ऐसा हो गया तो मतलब ठीक है, x is zero given T two is one. इतना ही करना भाई, इतना मुश्किल थोड़ी, उससे तो आसानी लग रहा मुझे ये।
हम्म हम्म।
जीरो वन टू, और टी टू की वैल्यू जीरो या वन ही हो सकती है। तो ये छह प्रोबेबिलिटी निकालनी है, और अगर ये सिक्स के सिक्स थीटा से फ्री आ गया तो टी टू सफिशिएंट है, दैट्स ऑल.
ठीक है ठीक है आप कर लूंगा सर।
तो ये तुम बस करके देख लो, अगर ऐसा है तो सेम चीजें कर रहे हैं तो हो जाएगा, ठीक है। Thank you.